आज हम हरा मटर छीमी का है, छोड़ा के रखे हैं और आलू, एक मूली, एक गाजर, इसका हम सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। थोड़ा सा तेल डालते हैं। ये तेजपत्ता रख रहे हैं, प्याज फोरन में रख रहे हैं। ये नहीं है, आलू को हम छील लिए हैं और इसको काट ले रहे हैं। ये आलू और थोड़ा सा सब्ज़ी है, इसलिए आलू भी थोड़ा ही दे रहे हैं, थोड़ा सब्ज़ी बना रहे हैं। आलू डाल ले रहे हैं, आलू डाल के इसको भूनेंगे पहले, थोड़ा आलू इसमें गलेगा, लाल हो जाएगा भून। आलू को आप फ्राई करेंगे, इसको भूरा होने तक पकाएँगे अभी। इसके बाद इसमें मटर डालेंगे। प्याज को हम ज़्यादा जलाए नहीं है, इसमें हल्का हम फ्राई किए हैं। ये प्याज और आलू दोनों मिलके एक साथ में भुना जाएगा। गाजर को काट ले रहे हैं, इसको पतला पतला, ताकि ये आलू में गल जाए इस तरह से। इसमें मूली और गाजर डाल दे रहे हैं और ये मटर ये डाल दे रहे हैं। इसको थोड़ा देर के लिए भूनेंगे, इसका जो हरा है, हरापन वो निकल जाएगा, इसके लिए थोड़ा सा भूनेंगे। इसको अभी एक बार और ढके पकाए हैं और थोड़ा और पकाएँगे इसको। इसमें इसका जो हरियाली होता है, हरियाली वो ख़त्म हो जाएगा। ये सब्जी फ्राई हो गया है, अब इसमें हम मसाला डालते हैं। ये देखिए मटर आलू सब फ्राई हो गया है बहुत अच्छा तरीका से। ये मसाला हम पीस के रखे थे, प्याज, टमाटर, जीरा, हरा मिर्च, लहसुन। ये हल्दी डाल दे रहे हैं, ये कश्मीरी मिर्च है, ये छोटा चम्मच से एक चम्मच धनिया डाल दे रहे हैं, ये स्वाद के हिसाब से नमक। अब इसका हल्दी और मसाला देने के बाद इसका कलर कितना अच्छा बन गया है। अब इसको अब सिर्फ हमको भूनना है, मसाला पूरा लाल होने तक ढक ढक के इसको भूनना है और ये सीज जाएगा। ये टमाटर लिए हैं, इसको हम काट ले रहे हैं। बस छोटा सा ही टमाटर रखेंगे, एक टमाटर पीस के रखे हैं।
ये टमाटर डाल दे रहे हैं। अब इसको हम सिर्फ़ ढक ढक के पकाएँगे। ये मूली गाजर सब सीज जाना चाहिए। धनिया पत्ता है तो इसको हम डंठल है, इसको पहले काट के डाल दे रहे हैं ताकि ये सब्ज़ी के साथ गल जाए। देखिए, मसाला कितना अच्छा से भुना गया है। सब्ज़ी कितना लाजवाब लग रहा है। हम धनिया का जो ऊपर वाला होता है, उसको जड़, उसको हम इसी तरह सब्ज़ी में काट के डाल देते हैं ताकि वो बर्बाद ना हो। सब्ज़ी मेरा भुना गया है, थोड़ा सा इसमें पानी डालते हैं, थोड़ा सा ही डालेंगे। ये थोड़ा बहुत जो कच्चा होगा वो पक जाने के लिए इसको थोड़ा हल्का पानी डाल देंगे। सब्ज़ी बन के तैयार हो गया है। अब हम गैस बंद कर दे रहे हैं। और मेरे चैनल दीपवीर माँ की रसोई को लाइक शेयर कीजिएगा। और मेरा दो चैनल और है, दीप वीर और दीप वीर ब्लॉग, उसको भी देखिएगा और लाइक शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा।